बांगलादेश के लोग सडकों पर उतरा हैं, प्रोटेस करनें ये है दुनिया की one of the fastest growing economy का कड़वा सच श्रीलंका पूरी तरह बैंकरप्ट हो चुका है पाकिस्तान अपने लोगों को चाय पीने नहीं दे रहा और भारत को इससे क्या lesson सीखने चाहिए ताकि हम ऐसी situation को avoid कर सकें आपका time valuable है, इसलिए यह सारे chapters है बट situation को पूरी तरह से समझने के लिए इस वीडियो को end तक देखिए और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ share की वीडियो शुरू करने से पहले एक disclaimer बांगलादेश हमारा neighbor है और हमें वहां की situation समझने की जरुवत है इस वीडियो में हम कहीं भी उनके बुरे हाल के लिए खुशी नहीं जता रहे लेकिन कुछ points समझने की, analyze करने की कोशिश कर रहे है तो अगर आप बांगलादेश से हैं, तो let me make it clear इस वीडियो इस नोट इंसल्ट यू और यूर कंट्री इस तो स्टडी, अंडिस्टाइड और लोरा चाप्टर वांगलादेश का आज का हाल ये है बांगलादेश, दुनिया की fastest growing economies में से एक सिर्फ 6 माईने पहले की बात है, पूरी दुनिया बांगलादेश की तारीफ कर रहे थी World Bank ने बांगलादेश को एक model for poverty reduction कहा बड़े-बड़े experts मानते हैं कि 2041 तक बांगलादेश एक developed देश बन जाएगा and you know what, I agree हर article, हर graph, हर news portal यही कह रहा था कि बांगलादेश का must चल रहा है और बांगलादेश सच में बहुत अच्छी तरह से grow कर रहा था तो अब क्यों? पेट्रोल की prices कुछी दिनों में 50% बढ़ गए हैं क्यों आम लोग ये कह रहे हैं कि भीक मागने की पारी आ रही है जस्त एक साल पहले की बात है बांगलादेश का पर-capita income भारत के पर-capita income से $280 जादा था आसान भाषा में कहां जाये तो बांगलादेश का एक आम इंसान भारत के एक आम इंसान से बाईस हजार रुपए जादा कमारा था जहां भारत का GDP ग्रोथ हर साल थोड़ा-थोड़ा slow हो रहा था बांगलादेश पा GDP ग्रोथ रे 2019 तक consistently बढ़ रहा था इवन 2020 में जहां भारत की economy 8% से कम हुई वहां बांगलादेश की economy 3.4% से बढ़ी आज बांगलादेश ने IMF से $4.5 billion का एक bailout package मांगा है उनके officials कहते हैं कि ऐसे कोई problem problem नहीं है बस precaution के तौर पर हम loan ले रहे हैं ये IMF का loan एक lota loan नहीं है ये एक pattern है जो बार-बार repeat होता जा रहा है जून 2020 में जिस दो साल पहले बांगलादेश ने $1.7 billion का pandemic loan अलग-अलग agency से लिए vaccination program के लिए 61 million vaccine doses free में अमेरिका से लिए यानि vaccines के लिए बांगलादेश पैसे नहीं दे सकता था उसी program को run करने के लिए $1.4 billion World Bank से उठाए IMF World Bank America कोई charity ने चलाते इस loan पर interest charge करते हैं जो कभी ना कभी pay करना पड़ेगा इतनी सारी मदद मिले के बाद आज 2022 में बांगलादेश एक सही track पर होना चीए था फिर से back to normal होना चीए था लेकिन ऐसा नहीं हुआ क्योंकि problem चितना चोटा दिखता है उतना चोटा था नहीं क्योंकि कोई भी data कोई भी survey हमें एक देश का पूरा picture में दिखाता है सिर्फ एक अनुमान दिखाता है एक estimation statistics कोई भविश्यवानी नहीं होता जो एक guarantee देदे कि सब ठीक हो जाए क्योंकि data को manipulate किया जा सकता और बांगलादेश में कुछ ऐसा ही हुआ 2009 में शेक हसीना बांगलादेश की प्राइम मिनिस्टर बनी और उन्होंने बड़े-बड़े infrastructure projects शुरू किये इसमें Padma Bridge, Rookpur Nuclear Power Plant, Dhaka City, Metro Rail ऐसे कई ambitious और costly projects शामिल हैं अच्छी बात है projects development के लिए होते हैं लोगों की भलाई के लिए होते हैं यानि plan तो अच्छा था लेकिन execution Padma Bridge जिसकी cost 1.16 billion dollars होने वाली थी वो बनते-बनते cost double से भी ज्यादा 3.6 billion हो गई ये same pattern Metro Rail underwater करनफली टैनल में भी दिखता है corruption की वज़े से, delays की वज़े से cost बढ़ते ही चले गए और इसका bill लोगों को pay करना पड़ा Plus, कई बड़े-बड़े scams सामने आए 1000 करोड से लेकर 10,000 करोड तर लोग scam करके bank से loan लेकर भाग गए In total, Central Bank ने 11 billion dollars के bad loans report किये IMF मानता है कि ये number जूट है उनका Central Bank ही जूट बोल रहा है Actual number इस आकड़े के double से भी ज्यादा है Chapter 3 बिजली का bill कौन भरेगा? किसी भी देश पर develop करना है तो industries लगेंगे अगर industries चाहिए तो cheap और reliable electricity लगे और cheap electricity provide करने में बांगलादेश ने काफी success पाई अब शुरू हुआ problem Russia-Ukraine war की वज़े से natural gas का पूरी दुनिया में shortage होने लगा और बांगलादेश जो आज भी 63% electricity natural gas से बना रहा है उसे इसका बहुत बड़ा फटका पड़ा 2010 से लेकर 2011 तक power sector को बहुत ज़्यादा subsidies मिले ताकि electricity production बढ़े और लोगों को cheap electricity मिले इन 11 सालों में power companies पर सरकार ने 7.1 billion dollars खर्च किया नया infrastructure खड़ा करना महंगा होता है तो बांगलादेश ने एक band-aid की तरह temporary और quick solutions ढूणना स्टार्ट किया जैसे QRPPs, quick rental power plants जहां private companies अपना infrastructure दे कर देश की electricity produce करने की capacity बढ़ाती है COVID के वज़े से अचानक से demand कम हो गई लेकिन contracts में ऐसा लिखा गया था कि सिर्फ ये extra capacity provide करने के लिए भी उन companies को payment करना ही होगा ऐसी companies में एक Indian company का भी नाम शामिल है Adani Adani को 25 साल के लिए Bangladesh इन total 11 billion dollars पे करने वाला है सिर्फ उनकी facilities provide करने के लिए फिर चाहिए Bangladesh उसे use करे या ना करे Bangladesh की tremendous progress ऐसे काफी risky decisions की basis पर थी जो गर COVID ना होता, Russia-Ukraine crisis ना होता तो बहुत अच्छे results दे सकता था लेकिन ऐसा हुआ ने Bangladesh की economy एक export-oriented economy है और इस export focus ने उनने बहुत अच्छे results दिये है 30.4% of the women in Bangladesh participate in the labor force जिसका मतलब ये है कि ये औरते actually economy को आगे लेके जाती है This is the biggest achievement of Bangladesh that we need to learn from और वो industry जिसने इन महिलाओं को रोजगार दिया वो है textiles Bangladesh आज एक textile powerhouse उनके export का 80% textile export है Majority of this is sold to fashion houses in Europe लेकिन COVID और Russia-Ukraine war के वजए से यॉरोप में recession के लक्षन डिख रहे है Recession का मतलब ये है कि लोग खर्चे कम करेंगे especially for things like clothes यॉरोप के clothing brands exclusivity बनाने के लिए नया inventory continuously order करते रहते हैं और unsold inventory periodically destroy करते रहते हैं Past fashion का ये अगली चेहरा हम एक और वीडियो में दिखाएंगे लेकिन इस cycle के वजए से बांगलादेश के लिए textile orders almost guaranteed ही थे उनके लिए 15% growth rate भी slow growth rate था Natural gas के बढ़ते दामों की वज़ए से textile factories में power cuts होना शुरूवा और orders delay होने लगे इस textiles के perfect stop में एक और twist है बांगलादेश least developed countries और LDC के category में आता है और WTO के rules के अनुसार developed देशों को LDCs को special benefits देने पड़ता है इस आ कॉल Generalized System of Preferences और GSP इस scheme के अंतरगत बांगलादेश के textiles पर कोई duty नहीं लगती Conversely भारत के textiles पर 6.5% की duty लगती है बांगलादेश में economic development हो रहा है इसलिए बांगलादेश इस LDC के category से graduate होने माला है यानि बांगलादेश को मिलने वाले ये benefits अब नहीं मिलेंग Chapter 5 तो भारत इससे क्या सीख सकता है Lesson 1 हमें loans को control करना होगा RBI ने ऐसे 5 states के नाम दिये है जिनका debt देश के लिए danger पैदा कर सकता है Problem ये है कि इन states में election के समय freebies और subsidies दी जाती है Actually सारे states freebies देते हैं लेकिन problem ये है कि कुछ states के पास and freebies को pay करने के लिए पैसा ही नहीं होता Lesson 2 Mixed Economy बनने की जरूरत Pakistan पर pandemic का बड़ा impact इसलिए हुआ क्योंकि Pakistan की economy पहले से ही weak थी Day-to-day life के लिए ज़रूरी चीज़े जैसे चाय, Pakistan इंपोर्ट कर रहा Shri Lanka को problem इसलिए हुआ और क्योंकि tourism पर उनका पूरा income dependent है वैसे ही बांगलादेश का सबसे बड़ा problem ये है कि उनके कपडों का सबसे बड़ा importer यॉरोप है जहां recession चल रहा India के लिए advantage ये है कि हम at least Pood के मामले में आत्मिर भर है We have to thank Lal Bahadur Shastri for the Green Revolution लेकिन फिर भी हम technology के मामले में West और चाइना पर dependent है अगर कल चाइना के साथ एक war-like situation हो गई तो जीते कोई भी नुकसान हमारा ही होगा क्योंकि हम चाइना से बहुत ज्यादा import करते हैं और third lesson ये है कि हमें data ठीक से maintain करने की जरूरत है बांगलादेश अगर एक नजरीय से देखा जाए तो बहुत अच्छी तरीके से perform कर रहा था सारे social indicators यही कह रहे थे बांगलादेश में गरीबी कम हो रही थी education बढ़ रहा था women empowerment पोरा था but on the other hand उनका चाइना जैसे देशों पर dependence भी बढ़ रहा था अगर आपको इस वीडियो से वैल्यू मिली तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए कोविड हमारे लाइफ से धीरे धीरे गायब हो रहा है लेकिन उसका deep impact अभी भी हमारे economies पर कायम है ऐसे situation में जरूरी है कि हम conversations important बातों पर करें economy पर करें देश को protect करने में अपनी energies invest करें और यही important बात आप तक पहुंचाने से मुझे परक पड़ता है